Supreme Court के एक ऐसा judgement जो देश के maintenance रिलेटेड कानून है, उसका नींव हिला के रख दिया था। अब ये जो कानून है ना, ये हर एक लोगों के ऊपर लागू होगा जो maintenance केस फाइल करने जा रहे हैं या फिर जिनके अगेंस्ट maintenance केस फाइल हो रहा है, सभी लोगों के ऊपर। सो सिंपल लैंग्वेज में बोला जाए तो देश के हर एक नागरिक के ऊपर ये कानून लागू हो जाएगा। सबसे पहले देखिए, वाइफ किसी भी तरीके से maintenance डिमांड कर सकती है। भारत के जो maintenance रिलेटेड कानून है कुछ इस प्रकार से है, यहाँ पर वाइफ maintenance क्लेम कर सकती है। अब ये सारा का सारा जो कानून आप देख रहे हो ना, मल्टीपल सूट भी वाइफ फाइल कर सकती है। कोई भी कानून में ऐसा नहीं लिखा गया है कि वाइफ एक से ज्यादा दूसरे कानून पर maintenance डिमांड नहीं कर सकती है। सबसे पहले special marriage act, Hindu marriage act, Hindu adoption and maintenance act, code of criminal procedure, that is section 125 of the CrPC. अभी सेक्शन 125 पूरा खत्म है क्योंकि जुलाई से नया कानून आने वाला है और वहां का ये पर्टिकुलर सेक्शन में आपको केस फाइल करना पड़ेगा। That is section 144 of the Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita. Suppose wife Hindu marriage act में कोई maintenance के लिए केस फाइल कर चुके थे, अब उनको कुछ अमाउंट ग्रांट करा भी गया है। अब यहीं पे वाइफ अगर चाहे तो कोई और कानून में भी maintenance केस फाइल कर सकती है। सो मल्टीपल केस करने से वाइफ को कोई भी नहीं रोक सकता है। पर असल में क्या होता है पता है, हस्बैंड के लिए ये एक बहुत ही अनफेयर ट्रीटमेंट हो जाता है क्योंकि एक कानून में ग्रांट किया गया है और दूसरे कानून पर भी अगर ग्रांट किया जा रहा है तो यहीं पर honourable Supreme Court of India एक ऐसा judgement पास किए जो पूरा का पूरा maintenance कानून है उसको चेंज करके रख दिया। तो Supreme Court के ये सारा गाइडलाइंस आप जान लीजिए, आप अपने केस पर भी लागू कर सकते हो और फायदा इसका ले सकते हो। सो हाय एवरीवन, मैं हूं एडवोकेट Papia और आप देख रहे हो decode the Law, जहां पर सिंपल लैंग्वेज में कानूनी ज्ञान आपको दिया जाता है ताकि आप जागरूक बन सको। एक लीगल अवेयरनेस फैलाना मेरा उद्देश्य है। तो सबसे पहले देखिए, Rajnesh वर्सेस Neha, ये पर्टिकुलर केस एक revolutionary landmark Supreme Court judgement है जहां पर कहा गया maintenance कोई भी मांग सकता है, हस्बैंड या फिर वाइफ। सो वाइफ हस्बैंड से या फिर हस्बैंड वाइफ से maintenance डिमांड कर सकते हैं। अब रिसेंटली ऐसा कुछ judgement सामने आ रहा है जहां पर हस्बैंड भी maintenance क्लेम कर रहे हैं वाइफ से और ऐसा judgement पास भी किया जा रहा है। सो चेंज तो आना शुरू हो गया है। तो सबसे पहले ये एफिडेविट के बारे में Supreme Court बोले, क्लियर कर दिए Supreme Court, जो भी इंसान maintenance के लिए केस फाइल कर रहे हैं उनको ये एफिडेविट कोर्ट के सामने फाइल करना ही पड़ेगा। यहाँ पर उनका एसेट, लायबिलिटी क्या कुछ है सब कुछ डिस्क्लोज करना ही पड़ेगा एट एनी कॉस्ट। और इसके ऊपर ही हम लोग डिसाइड करेंगे maintenance का अमाउंट कितनी होनी चाहिए। देखिए क्या होता था, लॉयर कोर्ट में जा करके एप्लीकेशन फाइल कर देते थे और उसके हिसाब से जज भी अपना मन लगा करके सोच करके एक अमाउंट डिसाइड कर देते थे। अब वो फेयर है अनफेयर है क्या किया जाए, कुछ भी नहीं किया जा सकता था। अमाउंट अगर रीजनेबल नहीं है, इलॉजिकल है, तो भी ग्रांट कर दिया जाता था। इस तरीके से तो नहीं चल सकता था। इसीलिए Supreme Court ये एफिडेविट में आपके पास कितनी एसेट्स है, कितनी लाइबिलिटीज है, सब कुछ डिस्क्लोज करना पड़ेगा ताकि maintenance का जो एक्चुअल अमाउंट है, जो डिजर्विंग अमाउंट है, उसको डिसाइड किया जा सके। और एकदम आखिर में Format भी आपको मैं दे दूंगी। और इस पर्टिकुलर चीज को Supreme Court section 340 CrPC के द्वारा प्रोटेक्शन दे दिए ताकि कोई इंसान झूठ मूठ के बात बना करके एफिडेविट में डाल ना दे। तो अक्सर क्या होता है, वाइफ भी बढ़ा चढ़ा करके अमाउंट बोल देते हैं और हस्बैंड भी maintenance कम देना पड़े इसीलिए कम, मतलब यहाँ पर खर्चा है, वहाँ पर खर्चा है, मेरा बिजनेस अभी नहीं चल रहा है, तो इस तरीके से कम करके बता देते थे। इसको ही रोकने के लिए ये कानून आया। नेक्स्ट, अगर आपका भी कोई maintenance case चल रहा है, अगर आपके वाइफ को कोई maintenance और कानून में ग्रांट किया गया है, जो कि मैं आपको पहले बता दी किस तरीके से वाइफ हर एक कानून में maintenance claim कर सकती है। अभी आप बोलोगे क्यों क्यों वाइफ को इतने सारे एक्ट्स में maintenance के लिए अलाउ किया जाता है? क्योंकि हर एक कानून का ऑब्जेक्ट अलग है, पर्पस अलग है। जैसे कि आप देख सकते हो डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट, तो डोमेस्टिक वायलेंस अगर कोई किसी के साथ किया है सो डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट का अलग पर्पस है, वहां पर एक अलग से maintenance किया जाता है। अब हिंदू मैरिज एक्ट में अगर डाइवोर्स होता है, वहां का कुछ पर्पस ऑब्जेक्ट अलग होता है, तो उसको ध्यान में रखते हैं बहुत ही ध्यानपूर्वक ये चीज किया जाता है। सो, अगर पहले ग्रांट किया जा चुका है और वो सेकेंड कोई और एप्लीकेशन फाइल करने जा रही है, तो आपको वहां पर कोर्ट को बोलना पड़ेगा जी इनको पहले maintenance ग्रांट किया गया है, ये दूसरी बार ये फाइल करके maintenance ग्रांट करवाना चाहती है, तो magistrate साहब को ये पता करवाना पड़ेगा कि अर्लियर एक एप्लीकेशन में ग्रांट हो गया है, तो सेकेंड एप्लीकेशन ग्रांट करने के वक्त अमाउंट को, पहली अमाउंट को ध्यान में रखा जाए, क्योंकि वहां पर अगर बीस हजार मिल रहा है और यहाँ पर भी अगर बीस हजार मिल रहा है, इस तरीके से डिफरेंट कानून में वो जा सकती है। सो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। तो डिस्क्लोजर के लिए कोर्ट को जरूर आपको बताना है कि पहले ग्रांट किया गया है। नेक्स्ट जो आपके ऊपर लागू होता है, अगर डाइवोर्स हो भी गया है, माइनर बच्ची है, तो डाइवोर्स होने के बाद भी जब तक वो मेजर नहीं हो जाता है, यानी कि 18 साल हो नहीं जाता है, तब तक उनके लिए आपको maintenance देना पड़ेगा। सो, ये पर्टिकुलर केस में ये कहा गया था honourable Supreme Court of India के द्वारा। सो, अपने लेवल पर ध्यान में रखिएगा, अगर वो मल्टीपल maintenance सूट फाइल करने जा रही है सो ये आपको जरूर magistrate को बताना है। नेक्स्ट आपको बताऊंगी that Supreme Court एक डायरेक्शन पास किए, भारत के हर एक जुडिशियल ऑफिसर को इसका कॉपी बटा जाए ताकि वो लोग इसको ध्यान में रखते हुए maintenance अमाउंट को ग्रांट कर सके। अगर कोई जुडिशियल magistrate इसको फॉलो नहीं करेंगे तो हमारे पास जो एप्लीकेशन आएंगे उसको हम लोग खारिज कर देंगे। सो सिंपली आपको इसके बारे में ध्यान रखना है, क्योंकि maintenance का जो क्वांटम है, क्वांटम ऑफ द maintenance, इसके ऊपर ही डिसाइड किया जाएगा।
और ये रहा Format, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे रही हूँ, आप डिटेल में इसको समझिए। अगर कोई दिक्कत होता है कमेंट सेक्शन पर मुझे बता सकते हो और इंस्टा पर मुझे फॉलो कर सकते हो छोटी मोटी और डिटेल्स के लिए। और मैं आपको बता दूं, देश के हर एक हाई कोर्ट इसको बहुत ही बेहतरीन तरीके से फॉलो कर रहे हैं। हमारे कर्नाटका हाई कोर्ट ये बोले हैं, हस्बैंड आर्टिफिशियल तरीके से कट ऑफ करके अपना अमाउंट यहाँ पर नहीं बता सकते। सो आर्टिफिशियल यानी कि जो मतलब नेचुरल नहीं है, जो आप क्रिएट कर रहे हो ताकि पैसा का अमाउंट कम दिखा सको। हालांकि कानून अभी भी लड़कियों के फेवर में ही है, पर यहाँ पर मैं कहना चाहूंगी, जहां पर भी लड़कियां भी कुछ एग्जैजरेट करके बता देती है या फिर लड़की कोई नौकरी वगैरह कर रही है उसको छुपाने की कोशिश कर रहा है, वो भी नहीं चलेगा, उसको भी डिस्क्लोज करना ही पड़ेगा ये एफिडेविट के थ्रू। Supreme Court और क्लैरिफाई किए, maintenance उस दिन से स्टार्ट होगा जिस दिन maintenance एप्लीकेशन फाइल किया गया है, क्योंकि एप्लीकेंट ये नहीं जान सकता है कि maintenance केस कितनी दिन तक, कितना लंबा चलेगा। जिस दिन ये एफिडेविट फाइल किया जा रहा है, यहाँ पर आपको टाइम दिया जाएगा, दो एडजॉर्नमेंट से ज्यादा आप टाइम नहीं ले सकते हो रिप्लाई फाइल करने के लिए। Maintenance अमाउंट 25% से ज्यादा नहीं होना चाहिए जो हस्बैंड का इनकम है। Supreme Court अपने recent case पर यह पर्टिकुलर बेंचमार्क सेट कर दिए, सो 25%। तो that's it in this video. उम्मीद करते हूँ आपको वैल्यू मिला है। अगर मिला एक लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और जरूर इसको शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।